नमस्कार दोस्तों, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। Supertet का जैसे कि Practice Set हम आपको सॉल्व करा रहे हैं, तो इससे पहले हमने Practice Set नंबर 10 में तार्किक ज्ञान, सूचना तकनीकी, जीवन कौशल के प्रश्न देखे थे, जो कि आपको साइड में आई बटन में वीडियो मिल जाएगा। Complete Playlist वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगी। आज हम देखेंगे सेट नंबर 11, जिसमें हम आज हिंदी के जो है वो 20 प्रश्न देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं प्रश्न नंबर 1 से। प्रश्न पहला है कि नवरत्न शब्द में कौन सा समास है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है कौन सा सही होगा। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। चलिए बात कर लेते हैं उत्तर की। तो ऑप्शन नंबर डी द्विगु समास जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। नवरत्न यानी कि नौ रत्नों का समूह, संख्यावाची शब्द है, संख्या को प्रदर्शित कर रहा है, तो द्विगु आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न 2 कह रहा है कि संतोष का विलोम शब्द है। चार ऑप्शन है, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा सही होगा। Option A, option B, option C या ऑप्शन डी। चलिए बात करते हैं उत्तर की। तो ऑप्शन नंबर सी असंतोष जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। बहुत ही सिंपल सा प्रश्न था। अगला प्रश्न कह रहा है कि दो पहाड़ों के बीच खाली स्थान जो है उसको क्या कहते हैं? घाटी कहते हैं, उपत्यका कहते हैं, जमीन कहते हैं या उपर्युक्त सभी। तो चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा सही होगा। चलिए बात कर लेते हैं उत्तर की। तो आपका ऑप्शन नंबर ए घाटी जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। दो पहाड़ों के बीच खाली स्थान को जो है वो घाटी कहते हैं। इसके अलावा उपत्यका भी जो है काफ़ी बार पूछा जाता है, तो ध्यान रखिएगा, पर्वत के पास की भूमि जो है उसको कहते हैं उपत्यका। ऑप्शन में आपको पर्वत का शिखर, प्राणियों के पेट का एक अंग, सूर्य जिस पर्वत के पीछे से निकलता है, इस टाइप से जो है वो देखने को मिलते हैं। अगला प्रश्न 4 कह रहा है कि वर्तनी के अनुसार शुद्ध रूप आपको बताना है कि ईर्ष्या जो है किस प्रकार से लिखा जाता है। चार प्रकार से यहाँ पर लिखा गया है, आपको बताना है कौन सा सही होगा। चलिए बात कर लेते हैं उत्तर की। तो सही हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए ईर्ष्या इस प्रकार से जो है वो लिखा जाता है, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी अवश्य कर दीजिएगा। प्रश्न अगला पांचवा कह रहा है कि किस शब्द का जो संधि विच्छेद है वो सही नहीं है। जहाँ पर नहीं लिखा हो उसको पहले अंडरलाइन कर लीजिए, क्योंकि काफ़ी बार ध्यान हट जाता है और प्रश्न गलत हो जाता है। तो चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा सही होगा। चलिए बात कर लेते हैं उत्तर की। तो आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल गलत है, यानी कि नी प्लस ऊन से न्यून जो है वो बिल्कुल नहीं बनता है। बाकी सभी संधि विच्छेद आपके बिल्कुल सही हैं, प्रौढ़ का भी, अबूर्मी का भी और सचिंद्र का भी। अगला प्रश्न 6 देख लेते हैं कि इदन्नम रचना किसकी है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है इन चारों में से कौन सा सही होगा। चलिए बात कर लेते हैं उत्तर की। तो आपका ऑप्शन नंबर डी मैत्रेयी पुष्पा बिल्कुल सही हो जाएगा। इदन्नम रचना किसकी है? तो मैत्रेयी पुष्पा जो है उनकी रचना है। अगला प्रश्न 7 कह रहा है कि जहां एक क्रिया के समाप्त होने के तुरंत बाद दूसरी पूर्ण क्रिया के होने का बोध होता है, जैसे दिनेश पढ़कर सोया, तो पढ़ना भी क्रिया है, सोना भी क्रिया है, तो एक क्रिया के बाद दूसरी क्रिया हो रही है, तो वहाँ जो पहली क्रिया है उसको क्या कहते हैं, यह आपसे पूछा गया है। चार ऑप्शन है, तात्कालिक क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया दो बार ऑप्शन में दे रखा है, और क्रियार्थक क्रिया। तो चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा सही होगा।
चलिए बात कर लेते हैं उत्तर की। तो आपका पूर्वकालिक क्रिया बिल्कुल सही हो जाएगा, जो कि ऑप्शन बी में भी है, सी में भी है, यानी कि यही आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, आठ से ग्यारह जो है आपका गद्यांश पर आधारित है। ये आपका गद्यांश दे रखा है, थोड़ा सा लेंदी है, यहाँ आप नीचे भी आप देख सकते हैं। इस पर आधारित प्रश्न पूछा गया है कि लेखक किस वर्ग से संबंधित है। तो पैराग्राफ पर आधारित है, तो डायरेक्ट उत्तर हम आपको बता देते हैं, मध्यम वर्ग सही हो जाएगा, यानी कि मध्य वर्ग, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न कह रहा है कि मध्य वर्ग में विद्रोही चेतना का कारण था, तो ये भी पैराग्राफ पर आधारित है और सही हो जाएगा। मध्य वर्ग अंग्रेजों को विस्थापित करके शासन संचालन करना चाहता था। दसवां भी प्रश्न आपका गद्यांश पर ही आधारित है कि गद्यांश में आए भारतीय संघर्ष का संदर्भ है, तो चार ऑप्शन है, भारत का स्वतंत्रता संघर्ष बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अपने ग्यारहवें नंबर प्रश्न पर। प्रश्न कह रहा है कि निम्न में से कौन सा सामाजिक वर्ग ब्रिटिश शासन प्रणाली की उपज था? उच्च वर्ग, सामंत वर्ग, किसान या मध्य वर्ग। तो प्रश्न कहीं ना कहीं हिस्ट्री का इसमें जो है शामिल किया गया है। चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा सही होगा। चलिए बात कर लेते हैं उत्तर की। तो मध्य वर्ग जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। कहीं ना कहीं ये भी पैराग्राफ पर ही आधारित है, क्योंकि मध्य वर्ग के बारे में ऊपर भी प्रश्न जो है वो पूछा गया था। प्रश्न बारह और तेरह जो है आपका मुहावरों पर आधारित है। प्रश्न बारह कह रहा है कि बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी, इस पर आधारित चार ऑप्शन है कि खतरों से कब तक बचा जा सकता है, बकरे की माँ की प्रार्थना करना, बकरे का मांस खाना या बकरे का जंगल में घूमना। तो आपको बताना है कि इन मुहावरों का सही अर्थ कौन सा होगा। बात कर लेने चलिए उत्तर की। तो आपका ऑप्शन नंबर ए आपको स्पष्ट है कि खतरों से कब तक बचा जा सकता है, यानी कि बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी। अगला प्रश्न तेरह कह रहा है कि हाथ पर हाथ धरकर बैठना, इसका सही अर्थ क्या होगा? बहुत मेहनत करना, कुछ भी प्रयत्न ना करना, परेशान होना या निश्चिंत होना। तो चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा सही होगा। चलिए बात कर लेते हैं उत्तर की। तो आपका ऑप्शन नंबर बी, कुछ भी प्रयत्न ना करना को हम कहते हैं हाथ पर हाथ धरकर बैठना। बात करते हैं अगले प्रश्न चौदह की। यहाँ पर थोड़ा सा मिसप्रिंट है, यहाँ पर अशुद्ध जो है वो पूछा गया है, अशुद्ध वर्तनी जो है उसका चयन करना है। तो चार ऑप्शन दे रखे हैं, आपको बताना है इनमें से कौन सा जो है वो अशुद्ध होगा। चलिए बात कर लेते हैं उत्तर की। तो आपका अशुद्ध यहाँ पर विज्ञान जो है वो बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि इस प्रकार से जो है वो विज्ञान लिखा जाता है, आप सभी जानते हैं। ये शमशान है, बिल्कुल सही लिखा है, व्यंग भी सही लिखा है और आचरण भी जो है वो सही लिखा है। अगला प्रश्न पंद्रह कह रहा है कि अन्वेषण जो है उसका संधि विच्छेद कीजिए। तो चार ऑप्शन है, आपको बताना है कि अन्वेषण का संधि विच्छेद इन चारों में से कौन सा सही है। बात करें उत्तर की, चारों में से कौन सा सही होगा? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। चलिए बात कर लेते हैं उत्तर की। तो आपका ऑप्शन नंबर सी अनु प्लस एसड़ बिल्कुल सही हो जाएगा। यहाँ पर जो उ है ये प्लस ए जो है ये मिलकर जो है वो व प्लस ए जो है इसका निर्माण जो है वो करेगा। तो इस प्रकार से संधि विच्छेद का जो रूल है यहाँ पर लगेगा। और यदि आपसे पूछ ली जाती कि संधि कौन सी है, यहाँ पर यण संधि जो है वो हो जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं, 16 से 20 तक लेकर आपसे पूछा गया है गद्यांश पर आधारित, और ये गद्यांश आपका काफ़ी लेंदी दे रखा है और इस पर आधारित प्रश्न यहाँ पर पूछा गया है। प्रश्न क्या है 16 नंबर की, ईश्वर भक्ति शब्द का विग्रह और समास होगा। तो चार ऑप्शन है, सही हो जाएगा ईश्वर की भक्ति तत्पुरुष, ये जो है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न 17 कह रहा है कि किसी धर्म जो है उसकी आवश्यकता कब नहीं रह जाती है। चार ऑप्शन है, झूठ को त्याग देने पर, ईश्वर की शरण मांग लेने पर, नास्तिक हो जाने पर या धर्म पर विश्वास ना होने पर। यह प्रश्न का उत्तर आप सभी का बिना पैराग्राफ पढ़े भी दे सकते हैं, तो सही होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, नास्तिक हो जाने पर। अगला प्रश्न 18 कह रहा है कि ब्रह्मास्त्र का सही संधि विच्छेद क्या होगा। चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन सा जो है वो सही होगा। चलिए बात कर लेते हैं उत्तर की, तो आपका ऑप्शन नंबर ए ब्रह्म प्लस अस्त्र, ये जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न 19 देख लेते हैं कि पंडित दूध पीता है वाक्य में कारक जो है वो क्या होगा। चार ऑप्शन है, आपको बताना है इसमें कौन सा जो है वो सही होगा। Option A, option B, option C या ऑप्शन डी। चलिए बात कर लेते हैं उत्तर की, तो कर्ता और कर्म जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। यहाँ पर विभक्ति आप देखते हैं तो कर्ता ने कर्म को, इस टाइप से जो है वो चलती हैं। चलिए बात करते हैं अगले और इस वीडियो के लास्ट प्रश्न की, क्योंकि कुल 20 प्रश्न ही जो है हम देखते हैं। और इसके अलावा वीडियो अभी तक आपने लाइक ना किया हो तो वीडियो को लाइक भी अवश्य कर दीजिएगा। और जैसे कि सभी वीडियो में हम आपसे एक ना एक प्रश्न पूछते हैं, इस वीडियो का आपके लिए प्रश्न यही है कि वनवास में कौन सा समास होगा, बहुव्रीहि समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय या द्वंद्व। ये आपको वीडियो के मेन कमेंट में टाइप करके बताना है इन चारों में से कौन सा जो है वो सही होगा। इसके आगे के जो प्रश्न हैं इंग्लिश, संस्कृत और विज्ञान के, वो हम आगे आने वाले जो पार्ट हैं उसमें जो है वो देखेंगे। तो इसी के साथ हमारा आज का ये 20 प्रश्न का सेट खत्म होता है। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो लाइक अवश्य कीजिएगा, नए हैं चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू फॉर वॉचिंग।